देखो फिर वही उससे मिलता जुलता क्वेश्चन है, अभी जो हमने ट्रेन वाला क्वेश्चन किया था उससे मिलता जुलता क्वेश्चन है, वही कॉन्सेप्ट है। देखो इसमें क्या है, out of M person sitting in a row. देखो एम आदमी एक रो में बैठे हैं, देखो ऐसे है ना, मान लीजिए पर्सन वन है, पी वन है, पी टू है, पी थ्री है, और देखो ऐसे करके ये एम आदमी एक रो में बैठे हैं। N are chosen at random, N को उठाया गया है ना, एन को लिया गया। Find probability that no two chosen persons are together, ठीक है, एन लोगों को लिया गया। अब जाहिर सी बात है एन जो है ये एम से कम होगा, क्योंकि जो लोग लिए गए वो एम से कम होंगे, तो एन लोगों को ले लिया गया। अब देखो कह रहे हैं कि इस बात की PROBABILITY बताइए कि no two of chosen person are together, मतलब जो लोग चुने गए हैं उनमें से कोई भी दो साथ साथ ना आए। देखो एन एस, एन एस क्या है, एम में से एन का सिलेक्शन, तो एम सी एन हो गया। एम आदमियों में से एन आदमियों को लेना है तो एम सी एन हो गया एन एस, टोटल केसेस। अब देखो एन ई, एन ई का मतलब जो लोग हमने लिए हैं वो साथ साथ ना हो, उनमें से कोई भी दो लोग साथ साथ ना हो, है ना, कि एम में से हमने एन लोग लिए हैं लेकिन कोई भी दो लोग साथ साथ ना हो। तो देखो इसको अब हम वही अपने सेकंड मेथड से करेंगे। एक तो डिटेल मेथड अपना था, उससे नहीं करेंगे, सेकंड मेथड से करेंगे। देखो कैसे करेंगे, ध्यान दो। देखो no two of chosen persons are together, कोई भी दो व्यक्ति जो हमने चुने हैं वो साथ साथ ना हो। देखो क्या करेंगे यहां पर, देखो मान लो हमने एन लोग लिए, तो जो लोग लिए मान लो वो ये हैं एक्स वन एक्स टू से लेकर एक्स एन। जो नहीं लिए वो क्या बचे, ये वो लोग हैं जो हमने चुन लिए, चूजन। जो नहीं चुने वो लोग कौन से हैं, वो लोग बचेंगे देखो एम माइनस एन लोग जो नहीं चुने, नहीं चुने गए लोग, वो मान लो ये हैं Y one, Y two, Y three से लेकर के वाई एम माइनस एन, ये वो लोग हैं जो चुने नहीं गए हैं, ध्यान दो। तो पहले इनको अरेंज करो। तो अगर हम Y one, Y two, Y three को अरेंज करेंगे, ठीक है, इनके बीच में गैप दे दे करके, ये वो लोग हैं जो हमने नहीं चुने, पहले इनको अरेंज करेंगे, ठीक।
अब अगर इनको अरेंज करेंगे तो गैप कितने बचेंगे, देखो गैप हो जाएंगे एक ज़्यादा, गैप हो जाएंगे m minus n plus one, है ना। देखो ये वो लोग हैं जो चुने नहीं गए हैं, उनको पहले मैंने लाइन में बैठा दिया गैप दे दे करके। तो m minus n लोग लाइन में बैठे, गैप एक ज़्यादा होंगे तो m minus n plus one gap हो गए। अब इन गैप में वो लोग रख दो जिनको सेलेक्ट करना है, है ना। इन गैप में n persons को रख दो तो क्या हो गया, देखो m minus n plus one C n, देखो ये हो गया, है ना, m minus n plus one C n. तो है ना, m minus n plus one gap में n लोगों को रख दो जो लोग चुने गए हैं। तो ये हमारा देखो एन ई आ गया, एन ई, है ना, ये आ गया एन ई, और N E upon N S क्या हो जाएगा बोलो, PROBABILITY. तो देखो एन ई क्या आ गया, ये आ गया m minus n plus one C n. तो देखो हमारा PROBABILITY क्या हो जाएगा बोलो, N E upon N S. तो m minus n plus one C n, है ना, देखो N E m minus n plus one C n upon M C n, तो N E upon N S देखो हमारा PROBABILITY हो जाएगा। ठीक है, देखो जैसे हम चाहें तो इसको एक फार्मूले की तरह भी मान सकते हैं, है ना। हम इसको एक स्टैंडर्ड फार्मूले की तरह भी फॉर एग्जांपल मान सकते हैं, है ना। देखो है ना, इसको एक स्टैंडर्ड फार्मूले की तरह ही मान सकते हैं कि मान लो m लोग बैठे हैं और n लोग लिए गए और ऐसे लिए गए कोई दो साथ साथ ना आए, तो m minus n plus one C n, इसको हम एक फार्मूले की तरह भी मान सकते हैं। ध्यान दो, m minus n plus one C n, इसको एक फार्मूले की तरह भी हम मान सकते हैं। मान लो जैसे हमसे कहा जाए कि n लोग हैं, है ना, n लोग हैं एक रो में और r को हमने सेलेक्ट किया, ठीक है, if no two are together, कोई भी दो साथ साथ ना आए, n लोगों में से r को सेलेक्ट किया और कोई भी दो लोग साथ साथ ना आए, तो देखो ये हो जाएगा इसका formula n minus r plus one C r. ऐसे भी एक हम फार्मूला स्टैंडर्ड मान सकते हैं, है ना। देखो जैसे यहाँ पर क्या आया, m लोग थे, n को लिया तो m minus n plus one C n. यहाँ पर क्या है, n लोग एक रो में बैठे हैं, r का सिलेक्शन किया तो n minus r plus one और C r, and no two are together, ये भी ध्यान देना है। n लोग अगर एक रो में बैठे हैं और r लोग आप चुनोगे और ऐसे चुनोगे कि कोई भी दो साथ साथ ना आए तो n minus r plus one C r, है ना। जो हमने फार्मूला पढ़ा था n plus R minus one C R minus one, देखो उससे काफ़ी मिलता जुलता है, है ना, थोड़ा हालांकि फ़र्क है, n minus R plus one C R, ये देखो यहाँ पर फार्मूला आ गया, ठीक है। जैसे यहाँ पर देखो m लोग थे, n लोगों को चुना, कोई दो साथ साथ ना है, तो m minus N plus one C N. यहाँ पर n लोग थे, r लोगों को चुना, तो n minus R plus one C R. तो इसको हम डायरेक्ट भी यूज कर सकते हैं अपने क्वेश्चंस में, ठीक है। हालांकि फार्मूले कितने याद करोगे, बेसिक से करना ज़्यादा अच्छा रहता है, और बेसिक में भी देखो ये शॉर्टकट, तो ये N E upon N S. अब देखो जैसे यहाँ पर क्या था, एम लोग हमारे पास थे, उनमें से एन लोगों को चुनना था, है ना। एम लोग हमारे पास थे, उनमें से हमें एन लोगों को चुनना था। अच्छा, अब जैसे एक सवाल ऐसा होता है कि एम लोग हैं, उनको बैठने के लिए एन कुर्सियां पड़ी हुई हैं, है ना। एम लोग हैं, उनके बैठने के लिए एन कुर्सियां पड़ी हुई हैं, तो अब लोग कैसे बैठेंगे कि कोई भी दो पास पास ना बैठें, ये भी सवाल होता है, है ना। उसमें भी करना यही होता है, लेकिन एक्चुअली उसमें लोगों को बैठाना है तो वहाँ अरेंजमेंट सामने आता है, यहाँ लोगों को सेलेक्ट करना है इसलिए यहाँ कॉम्बिनेशन सामने आता है, थोड़ा फर्क है, है ना। तो वो भी हम लोगों ने किया था परमुटेशन कॉम्बिनेशन में, देखो फिर अभी करेंगे, लिखो जरा इसको ध्यान से।